जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगस्त माह 2020 के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए अगस्त का महीना कैसा रहेगा और इस अगस्त के महीने में कौन-कौन से ग्रह अपनी राशि परिवर्तित करेंगे, वो आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेंगे, उनका प्रभाव आपके कार्यक्षेत्र पर कैसा होगा, शिक्षा पर, प्रेम जीवन पर, स्वास्थ्य पर और दाम्पत्य जीवन, नौकरी, दुकान, सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं कि इस महीने में कौन से ग्रह हैं जो राशि परिवर्तन करेंगे। और इस महीने में देखिए, अगस्त के महीने की बात कर रहे हैं तो इस महीने में चार ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा और एक ग्रह ऐसा है जो दो बार राशि परिवर्तन करेगा। चलिए विस्तार से जानते हैं। माह की शुरुआत के पहले दिन यानी एक अगस्त को शुक्र का राशि परिवर्तन होगा। शुक्र वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे। इसके बाद दो अगस्त को बुध का राशि परिवर्तन होगा। बुध अपनी राशि में चल रहे थे मिथुन राशि में और अब कर्क राशि में चले जाएंगे। इसके बाद सोलह अगस्त को मंगल का राशि परिवर्तन होगा। सोलह अगस्त को मंगल मीन राशि से निकलकर मेष राशि में चले जाएंगे। सोलह अगस्त को ही सूर्य भी राशि परिवर्तन करेंगे और सूर्य कर्क राशि से निकलकर सिंह राशि में जाएंगे। बुध का इस महीने में दूसरा राशि परिवर्तन होगा सत्रह अगस्त को। सत्रह अगस्त को बुध कर्क राशि से निकलकर सिंह राशि में जाएंगे, जहां सूर्य सोलह अगस्त से मौजूद हैं और सूर्य और बुध साथ मिलकर बुधादित्य योग का निर्माण करेंगे। तो ये थी ग्रहों की स्थितियां और ये आपके ऊपर किस तरह से प्रभाव डालेंगी ये हम जान लेते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे शुक्र के बारे में। शुक्र आपकी राशि का स्वामी ग्रह है और आपके लिए ये शुक्र का गोचर जो एक अगस्त से होगा ये नवम भाव में होगा, नौवें भाव में, भाग्य के भाव में। देखिए, नौवां भाव जो है वो धनु राशि का होता है जिसका स्वामी बृहस्पति है और कुंडली में इस भाव से धर्म को देखा जाता है, अध्यात्म को देखा जाता है, सौभाग्य को देखा जाता है, यात्राओं को देखा जाता है। तो शुक्र का प्रभाव यानी राशि का स्वामी भाग्य भाव में बैठेगा तो आपको बौद्धिक रूप से मजबूत करेगा। इस राशि के जो लोग शोध कार्यों से जुड़े हुए हैं उनके लिए ये महीना बहुत अनुकूल साबित होगा। और विद्यार्थी को विद्यार्थियों के लिए भी ये जो महीना है ये शुक्र की कृपा का महीना होगा। इस समय आप अगर किसी सब्जेक्ट को लेकर परेशान थे या आप किसी टॉपिक पर पकड़ नहीं बना पा रहे थे, कुछ समझ नहीं आ रहा था, कुछ कठिन विषय थे, तो इस समय उसे समझने में आप सफल होंगे। आप अपने ज्ञान को लगातार बढ़ाने की दिशा में अग्रसर रहेंगे। आपका व्यवहार बहुत अच्छा होगा, आपकी वाणी बहुत अच्छी होगी, जिससे परिवार का माहौल सकारात्मक रहेगा।
और अगर प्रेम जीवन की बात करें तो महीना प्रेम से भरपूर रहेगा, क्योंकि प्रेम का स्वामी भाग्य भाव में बैठा है और आपकी राशि का तो स्वामी है ही, तो रोमांच से भरा रहेगा पूरा महीना। लवमेट के साथ अच्छा समय बिताएंगे। प्रेम संबंधों में इस समय बड़ी निखरता सामने आएगी और प्रेम विवाह भी संभव हो सकते हैं, इसीलिए ट्राई ज़रूर करें। इस समय आप आपको सुंदरता या शरीर से ज़्यादा आप अपने साथी से भावनात्मक रूप से जुड़ेंगे, जिससे आपका रिश्ता और अधिक मजबूत होगा। तो ये समय शुक्र की कृपा इस महीने में पूरा महीने आपके ऊपर रहने वाली है। अब बुध की बात करते हैं तो बुध का जो राशि परिवर्तन है वो आपके दसम भाव में होगा। कर्म के भाव में, कार्यक्षेत्र के भाव में, व्यवसाय के नेतृत्व करने की क्षमता के भाव में। आपके नवम और दसम भाव का स्वामी बुध है जो दसवें भाव में बैठेगा। इस दौरान भाग्य का पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा और आपके नेतृत्व करने की क्षमता बढ़ेगी, जिसके चलते आपको अपने कार्यक्षेत्र में, अपने व्यापार में कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। वहीं इस राशि के कुछ लोगों को बुध की कृपा से पदोन्नति मिलने की भी संभावना बनी हुई है। अगर सरकारी काम से आप जुड़े हैं तो वहां आपको पदोन्नति निश्चित रूप से देखने को मिलेगी। इस राशि के जो व्यवसायी हैं वो अपनी जो योजनाएं हैं, जो आपके अपनी कुछ योजनाएं बनाई हैं, कूटनीति आपने बनाई है, किसी रणनीति से के साथ के साथ आप चलना चाहते हैं तो उनको आप मूर्त रूप दे पाएंगे। नया कारोबार शुरू करने के लिए भी ये माह बहुत अच्छा रहेगा। और अगर विद्यार्थियों की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए महीना बुध की कृपा से भी, शुक्र की कृपा से भी बहुत अच्छा रहेगा। आप अपने उद्देश्यों को पूरा कर पाएंगे। आप लोगों से बातचीत करने में ज़्यादा करने से ज़्यादा किताबों के बीच समय बिताने वाले हैं। जो विद्यार्थी, जो जातक प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में लगे हुए हैं उन्हें भी सफलता मिलने की पूरी पूरी संभावना है। पारिवारिक जीवन की अगर बात करें तो ये समय पिता के साथ थोड़ा नरमी से पेश आएँ। पिता के साथ किसी बात को लेकर मतभेद हो सकता है, तो उनके साथ नरमी से पेश आएंगे तो सब कुछ ठीक रहेगा। और परिवार के साथ मिलकर आप धन के सही इस्तेमाल की, धन के सही प्रवर्धन की आप यहाँ चर्चा कर सकते हैं। मंगल की बात करते हैं। मंगल का राशि परिवर्तन 16 जुलाई 16 अगस्त को होगा। तुला राशि के लोगों के लिए मंगल का ये मंगल जो है दूसरे और सप्तम भाव के स्वामी हैं और दूसरा भाव धन का भाव होता है, कुटुंब का भाव होता है, वाणी का भाव होता है। और देखिए इस भाव को मारक भाव भी कहा जाता है। इसके अलावा सप्तम भाव जीवन साथी का, साझेदारी का, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का भाव होता है और इस स्थान को भी मारक भाव कहा जाता है। तो मारक भाव में होने से ये जो मंगल का गोचर है सप्तम भाव में आने से आपको मिले जुले परिणाम देगा।
यानी आपका एक तो सबसे ज़्यादा जो इफेक्ट होगा वो आपके जीवन साथी के ऊपर होगा। जीवन साथी के व्यवहार में कुछ बदलाव देखने को मिलेगा, लेकिन आपके और उनके आत्मविश्वास में दोनों में बढ़ोतरी होगी। आपका जीवन साथी थोड़ा जिद्दी हो सकता है, किसी बात को लेकर जिद पर अड़ सकता है, अपनी बात को मनवाने की हर संभव कोशिश कर सकता है। उसके लिए आपको डोमिनेट भी आप कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति को समझदारी से आपको काबू करना होगा, समझदारी से स्थितियों को संभालना होगा। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा आपका भी और जीवन साथी का भी। पहले से अगर कुछ परेशानी आ रही थी तो वो भी दूर होंगी और आपकी प्रसन्नता के लिए वे हर काम को खुद ही जल्दी करेंगे, तो आपको खुश रख सकेंगे। अगर आप नौकरी करते हैं तो मंगल का ये गोचर आपके लिए बेहद लाभदायक है। कार्यक्षेत्र में पदोन्नति मिलने का है। ये पदोन्नति आपको काफ़ी ऊपर तक लेकर जा सकती है, इसलिए अपने प्रयासों को जारी रखें। धन का विस्तार आप कर सकते हैं, यानी धन कमाने के ज़्यादा मौके मिल सकते हैं, बिजनेस को बढ़ा सकते हैं और आपको कुछ अच्छे लाभ मिलने शुरू होंगे इस महीने में। आप अगर साझेदारी में बिजनेस करते हैं तो वहाँ थोड़ी सावधानी रखनी होगी। साझेदारी के साथ किसी बात को लेकर गर्मा गर्मी हो सकती है, तो थोड़ी सावधानी रखें। और इस समय आपका जीवन साथी के ऊपर कुछ खर्च भी करने वाले हैं, उनकी इच्छाओं को पूरा करने का प्रयास कर सकते हैं और जीवन साथी को खुश आप रख सकते हैं। तो ये जो मंगल का गोचर है ये भी आपके लिए अच्छा है, कुछ थोड़ी सी सावधानियां बस आप रखें तो। सूर्य की बात करते हैं, शुक्र की स्वामी तो राशि है ये, और जो सूर्य है वो लाभ भाव एकादश भाव में सूर्य का गोचर होगा, यानी ग्यारहवें भाव में होगा, जिसे लाभ भाव कहा जाता है, कामनाओं का भाव कहा जाता है, इच्छाओं का भाव कहा जाता है। इस गोचर के दौरान मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा और अगर किसी बात को लेकर आप कुछ ही उलझन की स्थिति में थे, दुविधा में थे, तो कुछ दोस्तों से या किसी आ, किसी व्यक्ति से अच्छी सलाह मिल सकती है, तो वो आपके काम आएगी। नौकरी पेशा से जुड़े लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में सहकर्मियों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। उच्च अधिकारियों के सामने आपकी छवि भी अच्छी रहेगी और लाभ आपको मिलेगा। जो लोग नौकरी की तलाश में जुटे हैं उन्हें नौकरी भी मिल सकती है। देखिए, सूर्य को पिता का कारक ग्रह भी माना जाता है, इसीलिए इस गोचर के दौरान पिता से पूर्ण सहयोग की प्राप्ति के योग बनेंगे सोलह जुलाई सोलह अगस्त से। पारिवारिक और दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा। रिश्ते आपको बनाने हैं, अपने रिश्तों पर आपको ध्यान देना होगा। इस दौरान आपके स्वभाव में थोड़ा लचीलापन आ सकता है और आपको इस महीने में कोई खुशखबरी सूर्य देकर जाने वाले हैं, तो ये सूर्य का गोचर भी आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही देखिए, इस सत्रह अगस्त को बुध एक बार फिर से राशि परिवर्तन करेंगे और सिंह राशि में आ जाएंगे, जहां सूर्य बैठे हैं, तो यहाँ बुधादित्य योग का निर्माण होगा। लाभ भाव में बुधादित्य योग का आना आपके लिए आयात निर्यात से संबंधित कार्यों में इजाफा कर सकता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के काम से जुड़े हैं, बिजनेस करते हैं, तो आपकी पांचों उंगलियां घी में हो सकती हैं, ऐसी स्थितियां निर्मित होंगी।
निजी जीवन में भी आपके लिए अच्छा समय रहेगा और आप अपने व्यवहार को बस थोड़ा संयमित रखें। सामाजिक जीवन में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। तुला राशि के लोगों को किसी करीबी दोस्त से भी इस महीने लाभ की प्राप्ति हो सकती है। इस महीने जो 16 अगस्त 17 अगस्त से जो आपके लिए बुधादित्य योग का निर्माण हो रहा है वो आपके लिए इतना पावरफुल है, बहुत लाभदायक वो योग आपके लिए रहने वाला है। तो इस महीने में जितना हो सके उतनी मेहनत करिए, अपने काम के प्रति उतने ईमानदार रहिए, काम को समय से पूरा कीजिए, बहुत अच्छा ये समय आपके लिए रहने वाला है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।